नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Vishwas English Classes Jaipur. प्यारे विद्यार्थियों, जैसा कि आप सबको पता है कि हम इस आपके YouTube channel Vishwas English Classes Jaipur पे English से रिलेटेड इंफॉर्मेशंस, टॉपिक्स सब डिस्कस किए जाते हैं। हमने अभी कुछ दिन पहले एक वीडियो डाला है जो आपका ग्रेड फर्स्ट के लिए है। एक ऐसे पढ़ाया जा रहा था उसमें, वो ऐसे आपका Of Studies, एक ऐसे मैंने आपको पढ़ाया अभी Of Studies, उस ऐसे को हमने पूरा नहीं किया, पार्ट वन उसका हो चुका है। Today we are going to complete it. आज इसको हम कंप्लीट करने जा रहे हैं, यानी हम Of Studies का पार्ट टू पढ़ेंगे, पार्ट सेकंड पढ़ेंगे। अभी तक हमने जो पढ़ा उसमें, अगर आपने कल वाला वीडियो नहीं देखा है तो उसको आप देख लेना वीडियो, उसके बाद इसको देखना। और जिन्होंने देख लिया है वो आप इसको आगे देखेंगे तो आपको पूरा समझ में आ जाएगा। जिन्होंने कल वाला वीडियो नहीं देखा है उसको पहले देखें, उसके बाद इसको देखें। It will not be possible for me to repeat whole the essay again, इसलिए मेरे संभव नहीं कि दोबारा मैं पूरा रिपीट करूं। इसलिए आप क्या करें, उस कल वाले यानी जो पहले वीडियो डला हुआ है उसको आप देख लीजिए और आगे हम स्टार्ट करते हैं। तो कल मैंने कहाँ तक बात की, कल हमने बात की कि study serve for delight, ornament, ability. थोड़ा फटाफट एक मिनट में रिवाइज करता हूँ। Study serve for delight, ornament and ability. Study हमें तीन तरीके से सर्व करती है, delight, ornament, ability. Delight in privateness and retiring, ornament in discourse, ability in judgment and disposition of business. उसके बाद हमने दो लोगों में कंपेयर किया, एक्सपर्ट मैन वो can execute, he can be जज ऑफ पर्टिकुलर्स। उसके बाद हमने दूसरा देखा लर्नेड व्यक्ति, वो क्या होता है, general council and plot and marshalling of affairs में वो ज्यादा एक्सपर्ट होता है, ठीक है। उसके बाद हमने देखा कि नेचुरल एबिलिटी जो होती हैं वो नेचुरल प्लांट की तरह होती हैं, दे नीड प्रोइनिंग, उनको वही कटाई छटाई फर्टिलाइजेशन की जरूरत होती है। उसके बाद में हमने देखा कि दो तीन लोग थे, तीन प्रकार के कैटेगरी के लोग हैं। Crafty man, crafty man condemn study, simple man admire them and wise man use them. और अब आगे आइए देखिए, ये हमने पढ़ लिया सारा कल, थोड़ा आगे बढ़ते हैं, यहां तक हम आगे थे। वाइज मैन यूज देम, ये यहां तक हमारा हो गया था, यहां से स्टार्ट करते हैं हम। देखिए या अब यहां फ्रांसिस बेकन जो है आगे हमें क्या बता रहा है, फ्रांसिस बेकन कह रहा है रीड नॉट टू कॉन्ट्राडिक्ट। अब ये पढ़ना किस लिए है, रीड, यहां रीड के बता रहा है कि हम पढ़ाई करते क्यों हैं, क्यों पढ़ते हैं। Read not to contradict and confute, not to believe and take for granted, not to believe and take for granted, not to find talk and discourse, but to weigh and consider.
फ्रांसिस बेकन कह रहा है कि देखिए, read not to contradict and confute, कि पढ़ना केवल इसलिए नहीं है, हमें इसलिए स्टडी नहीं करनी है ताकि हम किसी बात को कॉन्ट्राडिक्ट कर सकें। रीड नॉट टू कॉन्ट्राडिक्ट, हम किसी को कॉन्ट्राडिक्ट कर सकें इसके लिए नहीं पढ़ना है। एंड कॉन्फ्यूट, या किसी बात का खंडन कर सकें इसके लिए हमें नहीं पढ़ना है। ठीक है, अगर कई कई बार क्या होता है, मान लो आप कहीं किसी क्लास में पढ़ने चले गए या किसी टीचर से पढ़ रहे हैं, तो आपको क्या लगता है कि नहीं, ये गुरुजी ने बात ये बताई है, मैं इस बात को स्वीकार नहीं करूंगा, मैं इस बात को नहीं मानूंगा, तो कल मैं नई चीज पढ़ के जाता हूं और गुरुजी से बात पूछता हूं ताकि गुरुजी को पता नहीं वो बात आएगी नहीं आएगी, मुझे उनका विरोध करना है, मुझे उनका कॉन्ट्राडिक्ट करना है। तो कहते हैं भाई इसके लिए नहीं पढ़ना है आप, read not to contradict and confute, इसलिए नहीं पढ़ना है कि हम किसी को कॉन्फ्यूट करना चाह रहे हैं या किसी को कॉन्ट्राडिक्ट करना चाह रहे हैं। पढ़ने का उद्देश्य कभी भी ये नहीं होता किसी को विरोध करना या किसी का खंडन करना, ये इसलिए हमें स्टडी नहीं कर ली है, इसलिए हमें नहीं पढ़ना है। ठीक है, nor to believe and take for granted, ऐसा भी नहीं है कि कहीं से हमने मान लो कोई बात पढ़ ली, सपोज करो मैंने आपको कोई बता, बात बता दी, तो अब ऐसा ही नहीं है कि आंख बंद करके विश्वास कर लिया कि बस गुरुजी ने बोला इसका मतलब यही सच है। नहीं, टेक फॉर ग्रांटेड भी नहीं लेना है और उसी को पूरी तरह बिलीव कर लेना ऐसा भी नहीं है। तो दोनों कंडीशन ही खराब है। आप किसी को कॉन्ट्राडिक्ट करने के लिए या कॉन्फ्यूट करने के लिए भी नहीं पढ़ते हैं, और ना ही आप बिलीव और टेक ग्रांटेड के लिए भी पढ़ते हैं। बिलीव और टेक फॉर ग्रांटेड का मतलब यह है कि हो सकता है कोई फैक्ट कभी गड़बड़ हो जाए तो आप उसको चेक करके वेरीफाई भी कर सकते हैं। यानी ये नहीं है कि कोई बुक आपने पढ़ ली, किसी किताब में कुछ लिखा हुआ पढ़ लिया तो वैसा ही सही है, नहीं, आप उसको चेक कर सकते हैं, आप उसको वेरीफाई कर सकते हैं। तो कॉन्ट्राडिक्ट और कॉन्फ्यूट के लिए नहीं पढ़ना है, believe and take for granted के लिए भी नहीं पढ़ना है। Not to find talk and discourse, और आपका पढ़ने का उद्देश्य ये नहीं होना चाहिए कि केवल मैं ऐसा कर लेता हूं, थोड़ी लाइनें रट लेता हूं, किसी के क्योट्स रट लेता हूं, किसी की, अ, क्योटेशंस कहीं से उठा लेता हूं और उनको क्या करूंगा, उन क्योट्स को पढ़ लूंगा और 10 लोगों के बीच में जाऊंगा, जाके बोलूंगा तो लोग कहेंगे वाह इसको कितना नॉलेज, इसको कितना पता है। अच्छे तरह जाके 10 लोगों के बीच में डींगे हाँकना, तो सिर्फ वो डींग हाँकने के लिए और अपने आप को अच्छी तरह से रिप्रेजेंट करने के लिए कि अच्छा बोल सकूं, है ना, नॉट टू फाइंड टॉक, यानी मेरी बातचीत अच्छी कर सकूं के सामने, अपने आप को अच्छे से डिस्कोर्स कर सकूं, केवल ये भी उद्देश्य नहीं होना चाहिए पढ़ने के लिए। तो प्यारे विद्यार्थियों, Francis Bacon is saying that we should not read to contradict और confute, we should not read for to believe and take for granted, और not to find talk and discourse. ये कोई भी पढ़ने की ये कंडीशन नहीं होती, हम इसलिए पढ़ाई नहीं करते हैं, तो फिर किस लिए पढ़ना है? But to weigh and consider, हमें क्या करना है, चीज़ों को तोलना है और हमें समझ, कंसीडर करना है, सोचना है, समझना है और उस, उस उसी लिहाज से उसी कंडीशन में हमें पढ़ना है। यानी कुल मिला के हमें क्या पढ़ना है, हमें ये यहाँ से सीधा जोड़िए, सबको भूल जाओ, इस नोट को भी भूल जाओ, read to weigh and consider. हमें पढ़ना है वे एंड कंसीडर के लिए, यानी क्या सही है क्या गलत है, उसको वे करो, उसको मेजर करो, उसको तोलो, फिर उस पर विचार करो, फिर उस पर कंसीडर करो, इसके लिए पढ़ना है। ये हमें स्टडी करनी है, इस तरीके से हमें स्टडी करना है। तो नॉट टू कॉन्ट्राडिक्ट और कॉन्फ्यूट, है ना, not, not to believe and take for granted, उसके अलावा find and discourse, but to weigh and consider, हमें पढ़ाई इसके लिए करनी है। ठीक है, आगे बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, बहुत फेमस क्योट है ये, some books are to be tasted, some books are to be tasted. कुछ किताबें ऐसी होती हैं जो सिर्फ टेस्ट करनी है, tested. Others to be swallowed, कुछ को क्या करना है, swallowed, and some few to be chewed and digested. समझना इस चीज को, देखिए क्या कह रहा है Francis Bacon is saying some books are to be tasted, कि कुछ किताबें ऐसी होती हैं, कुछ बुक्स ऐसी होती हैं जिनको केवल टेस्ट करना है। टेस्ट करने का मतलब क्या हुआ, जैसे आप मान लो कोई खाना खाने बैठ रहे हैं, कोई एक कोई चीज मिली, आपने टेस्ट किया फिर छोड़ दिया ना। टेस्ट, कुछ किताबें ऐसी होती हैं जिनका सिर्फ टेस्ट लेना है, ठीक है, टेस्ट मतलब थोड़ा टेस्ट किया आपने छोड़ा। अदर्स टू बी स्वेलोड, कुछ क्या है चीजें ऐसी होती है, पानी है, आपको पानी को पूरा निगलना ही होता है कि उसको निगल जाओ अंदर, स्वेलो कर जाओ, तो some books are to be swallowed only. और कुछ किताबें ऐसी होती हैं जो च्यू एंड डाइजेस्टेड। इसका मतलब समझिए आप, कहने का मतलब ये है कुछ किताबें ऐसी होती हैं जो टेस्ट करनी होती हैं, यानी हम उसको टुकड़ों में पढ़ सकते हैं, पार्ट में पढ़ सकते हैं, कुछ हिस्से उसका ले लिया फिर अगले बाद में देखेंगे, टुकड़ों में पढ़ा जा सकता है उसको केवल टेस्ट के लिए, यानी टेस्ट का मतलब टुकड़ों से है, फ्रैक्शन में है। कुछ चीजें ऐसी होती हैं जिनको हमें जैसी है वैसे ही लेना पड़ता है, स्वेलो, उसमें हमें दिमाग नहीं लगाना है, उसको बस सिर्फ चुपचाप हमें जैसे पानी निकल जाते हैं वैसे निकल जाना है, यानी उसको याद कर लेना, लर्न कर लेना है। तो कुछ किताबें ऐसी हैं जिनको स्वेलो करने के लिए, यानी लर्न करने के लिए, उनको याद करने के लिए होती हैं। And some books are to be chewed and digested, और कुछ किताबें ऐसी हैं जिनका हमें एक एक वर्ड, एक एक चीज को, एक एक पॉइंट को हमें एक्सप्लेन करना है, एक एक पॉइंट को पढ़ना है। अगर मैं आपसे कहूं कि ग्रेड फर्स्ट के सिलेबस से आप कंपेयर कीजिए कि मान लो अगर आपको पोइम पढ़नी है तो पोइम पढ़ने का मतलब आपको जो पोइट्री एट पोइम दी गई आपके सिलेबस में वो इस कैटेगरी में है, च्यूड एंड डाइजेस्टेड, ठीक है। जो आपको डिटेल स्टडी वाली है वो सारी च्यूड एंड डाइजेस्टेड वाली कंडीशन में है, ठीक। और कुछ को टेस्ट में पढ़ लेना है, जैसे मेयर ऑफ कैस्परी वगैरह पढ़ेंगे तो हम टेस्टेड टेस्टेड कर करके पढ़ गए ऊपर ऊपर से। और सम टू बी स्वेलोड, कुछ चीजें जो याद ही करनी है, लर्न ही करना है। अगर मान लो आपको सपोज करो कोई टेबल है, कोई सन है, याद करनी तो याद करनी पड़ेगी। तो उसमें हमें क्या करना है, सिर्फ लर्न करना है, सीधा याद करना है। अगर मान लो आपसे कोई पूछ ले विक्टोरियन एज, विक्टोरियन एज कहां से कहां तक है, तो आपको 1832 से 1901 याद ही करना पड़ेगा, वो स्वेलो करने के लिए होती है। तो कुछ चीजें जिनको हमें निगलना है, जैसे उसको ले लेना अंदर, कुछ पार्ट में पढ़नी है और कुछ को एक एक जिस्ट में जाना है, उसके एक एक वर्ड को समझना है। तो कुछ किताबें केवल टेस्ट करने के लिए होती हैं, कुछ स्वेलो के लिए, और some books to be chewed and digested. ठीक है, that is आगे एक्सप्लेन कर रहा है, मैंने समझाया उसी बात को ये एक्सप्लेन कर रहा है आगे, यानी टेस्ट का मतलब बताएगा अभी क्या क्या, देखो क्या कह रहा है। Some books are to be read in only parts, ये टेस्ट वाले को एक्सप्लेन कर रहा है कि कुछ किताबें हमें केवल और केवल किसमें पढ़नी है, पार्ट्स में पढ़नी होती है, है ना। टेस्ट किया छोड़ा, इसका मतलब हमें किसमें पढ़नी है, पार्ट्स में पढ़नी है कुछ किताबें। Others to be read but not curiously, देखो क्यूरियसली ये वर्ड देखिए आप, ये स्वेलोड के लिए है कि कुछ किताबें हमें पढ़नी तो है लेकिन क्यूरियसली नहीं पढ़नी है। ठीक है, पढ़ लिया उसको, जैसे पानी पिया पी गए, क्या था क्या नहीं था अंदर ले गए, उसको सीधा ले गए, यानी उसको हमें क्यूरियसली नहीं पढ़ना है। अगर मैं आपसे कहूं यहां, अगर आप देखना चाह रहे हैं इसका मतलब क्या है, टेस्टेड का सीधा मतलब देखिए यहां, टेस्टेड का मतलब क्या कह रहा है, पार्ट्स में है। टेस्टेड का मतलब पार्ट्स में है, ठीक है। स्वेलो, स्वेलो का मतलब, स्वेलो वाला मतलब क्या है कि हमें इसको क्यूरियसली नहीं पढ़ना है, रीड तो करना है बट नॉट क्यूरियसली, क्यूरियसली नहीं पढ़ना है इसको, नॉट क्यूरियसली, ठीक है, नॉट क्यूरियसली। और आगे देखिए, and some few to be read wholly, और कुछ किताबें ऐसी होती हैं जिन्हें हमें कंप्लीट नहीं पढ़ना है। कुछ किताबें कैसी होती हैं जिन्हें हमें कंप्लीट नहीं पढ़ना होता है, कंप्लीटली पढ़ना है। वापस देखिए क्या बताया, तीनों को अलग अलग तोड़िए। अब बहुत अच्छी क्योट है, क्वेश्चन पहले भी आ चुका है इससे रिलेटेड कि some books are to be, कुछ किताबें क्या है, some books are to be, देखो पीछे जाओ वापस, वापस जाएंगे आप यहाँ पे, some books are to be tested, कि कुछ किताबें केवल क्या है, टेस्टेड है, अदर्स टू बी स्वेलोड, और कुछ क्या है, स्वेलो है, और some few to be chew and digested. तो तीनों को कैटेगरी अलग अलग है। स्वेलो का टेस्ट का मतलब है पार्ट्स में पढ़ना, ठीक है, स्वेलो का मतलब पढ़ना तो है लेकिन नॉट क्यूरियसली, क्यूरियसली नहीं पढ़ना है। और तीसरा हिस्सा क्या है, पढ़ना है, इसका मतलब कंप्लीटली पढ़ना है, ठीक है। और कैसे, देखो, with diligence, with diligence and attention, यानी पूरे डिलीजेंस के साथ, सावधानी के साथ, है ना, अटेंशन के साथ, अटेंशन के साथ पढ़ना है और हमें पूरे बिल्कुल कंसंट्रेट होके, अटेंटिव होके पढ़ना है। इस तरीके से आप पढ़ेंगे तो इसका मतलब आप उसको आसानी से पढ़ जाएंगे। तो टेस्ट का मतलब पार्ट हो गया भाई, स्वेलो का मतलब रीड लेकिन नॉट क्यूरियसली, और च्यू एंड डाइजेस्ट का मतलब क्या हो गया, wholly and with diligence and attention. तो आपसे अगर मैच करवाएगा तो मैच कर देना, ठीक है, क्लियर कर देंगे आप, ये मैचिंग हो जाएगा आपका। अगर आपको मतलब टेस्ट करना हो तो पार्ट में आ जाएगा। स्वेलो है, स्वेलो का मतलब क्या आ जाएगा, रीड बट नॉट क्यूरियसली, और च्यू एंड डाइजेस्टेड का मतलब क्या होगा, wholly with diligence and attention. ये क्लियर हो गया।
Some books also may be read by deputy, कुछ किताबें ऐसी होती हैं जिनको हम डिप्टी की सहायता से पढ़ते हैं। डिप्टी का मतलब क्या होता है? रेफरेंस बुक को ले लीजिए आप, क्या हम कुछ रेफरेंस बुक की सहायता से पढ़ सकते हैं? जरूरी नहीं है कि हम ओरिजिनल टेक्स्ट की सहायता से उसे पढ़ें, हम डिप्टी यानी रेफरेंस बुक की सहायता से भी पढ़ सकते हैं। And extracts made of them by others, यानी कुछ किताबें ऐसी होती हैं जिनमें हम ओरिजिनल टेक्स्ट पढ़ने की बजाय ऐसी डिप्टी या ऐसी रेफरेंस बुक्स जो उनके ऊपर मेन किताबों के ऊपर किसी और ने लिख दिया है, उसके एक्सट्रैक्ट को पढ़ के भी हम किताब को समझ सकते हैं। समझिए आप, read by deputy and extracts made of them by other, यानी किसी दूसरे ने उसके ऊपर कोई रेफरेंस बुक निकाली हो, उसके आधार पर भी हम किसी चीजों को पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। But that would be only in the less important arguments, लेकिन ये जो काम करने वाले हैं आप कि साहब मैं तो डिप्टी की सहायता से पढ़ लूंगा या दूसरे ने जो एक्सट्रैक्ट किया उसकी सहायता से पढ़ लूंगा, ये काम आपको करना है, लेकिन ये काम आपको केवल और केवल कहां करना है, उस जगह करना है जो लेस इंपॉर्टेंट आर्ग्यूमेंट रखती है किताबें, वहां करना है। इसका मतलब अगर कोई किताब बहुत इंपॉर्टेंट है तो उसमें अगर आप डिप्टी या एक्सट्रैक्ट की सहायता से पढ़ेंगे तो it will be not sufficient for you. This you can do only for those books which are, which are less important, जो लेस इंपॉर्टेंट आर्ग्यूमेंट्स हैं, in that case you can take help of deputy और you can take help of extracts made of them by others. ठीक है, समझ गए आप? तो यहां से आप इस चीज को अंडरस्टैंड कर जाएं कि लेस इंपॉर्टेंट आर्ग्यूमेंट्स में आप डिप्टी की सहायता ले सकते हैं या, या एक्सट्रैक्ट्स की सहायता ले सकते हैं। And the meaner sort of books, उसी बात को आगे एक्सप्लेन कर रहा है कि लेस इंपॉर्टेंट आर्ग्यूमेंट या मीनर सॉर्ट ऑफ बुक्स जो हैं उनको आप डिप्टी की सहायता से या फिर एक्सट्रैक्ट की सहायता से पढ़ सकते हैं, इनको वहां से आप पढ़ सकते हैं। क्लियर हो गया? देखिए, else distilled books are like common distilled water. Francis Bacon ये कह रहा है कि अगर हर किताब में आप ये वाला फॉर्मूला अडॉप्ट करोगे कि साहब मैं तो क्या करता हूं, मैं तो किसी के दूसरे के बनाए हुए नोट्स पढ़ लेता हूं, अगर आप इंपॉर्टेंट बुक्स के साथ ऐसा करोगे तो क्या होगा, ऐसा करने से आपको एक अट्रैक्टिव चीज तो दिख जाएगी, डिस्टिल्ड बुक तो मिलेगी आपको, क्योंकि दूसरे ने उसके ऊपर क्या किया है, एक्सट्रैक्ट बनाया है, दूसरे ने उसके ऊपर रेफरेंस बुक बनाई है, तो डिस्टिल्ड बुक तो हो जाएगी, लेकिन it will be like distilled water. ये किसकी तरह होगी, उस डिस्टिल्ड वाटर की तरह होगी, उस डिस्टिल्ड वाटर की तरह होगी जो आपको लगता है कि उसको डिस्टिल करके मिनरल वगैरह सब पूरा प्रॉपर सेट करके बनाया गया है, लेकिन हो सकता है जिस मिनरल की आपको आवश्यकता हो, जिस चीज की आपको आवश्यकता हो, वो उस डिस्टिल्ड वाटर में हो ही नहीं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको किसी मिनरल की ज्यादा रिक्वायरमेंट होती है, डिस्टिल्ड वाटर जो है वो तो सबकी आम चीजों को ध्यान में रखते हुए सबके लिए एक जैसा बनाया जा सकता है। हो सकता है आपकी, आपकी रिक्वायरमेंट उस डिस्टिल, डिस्टिल्ड वाटर की तरह पूरी ना हो पा रही हो, तो आप, आप उस डिस्टिल्ड वाटर को डिस्टिल्ड बुक की तरह मान लीजिएगा। यानी अगर आपने डिप्टी बुक की सहायता ली तो डिस्टिल बुक तो है, लेकिन वो बुक आपके लिए डिस्टिल्ड वाटर की तरह होगी जो हो सकता है आपके लिए यूजफुल ना हो। दिखने में तो अट्रैक्टिव लगेगी, लेकिन आपके लिए वो यूजफुल है या नहीं, इसका हम कुछ भी गारंटी नहीं दे सकते। So if you are reading diptych और extracts made of others, then you can take this only for those books which are of meaner sort, है ना, या those which are of, which are less important, जो लेस इंपॉर्टेंट आर्ग्यूमेंट्स हैं, in that case you can do it, but for important books you can not, you cannot follow this formula, because if you will adopt this thing then it will be like a distilled water for you. और distilled books are like distilled water and fleshy thing, fleshy thing, fleshy thing, मतलब अट्रैक्टिव होंगी वो डिस्टिल्ड वाटर की तरह आपको अट्रैक्टिव तो लगेंगी लेकिन खोखली होंगी, आपके लिए कोई काम नहीं आएंगी। हो सकता है किसी के लिए यूजफुल हो लेकिन आपके लिए वो यूजफुल नहीं हो पाएंगी। What Francis Bacon is trying to explain here, Francis Bacon is trying to say that when you are going to read books you can take help of diptych or you can take help of extracts made of others, but this you can do only in less important works or less important arguments or meaner sort of books. If you will follow this formula for whole books, सभी किताबों के लिए आप ऐसा करेंगे तो क्या होगा, तो it will be like a distilled water. तो डिस्टिल्ड वाटर की तरह होगा जो फ्लैशी तो होगा, अट्रैक्टिव तो होगा, बट आपके लिए यूजफुल होगा या नहीं होगा इसकी कोई गारंटी नहीं है। इसलिए हम हर बुक में ये फॉर्मूला लागू नहीं कर सकते हैं। ठीक है भाई, आगे देखिए, वेरी इंपॉर्टेंट सेगमेंट फिर आ रहा है, reading make a full man, reading make a full man, conference are ready man and writing an exact man. Francis Bacon saying क्या कह रहे हैं देखिए, reading make a full man, कहता है रीडिंग इंसान को फुल मैन बनाती है। देखिए अगर आप पढ़ते जाएंगे पढ़ते जाएंगे, अगर खाली मटका है, खाली बर्तन है, उसमें आप पानी डालते जाएंगे पानी डालते जाएंगे तो क्या होगा, भर जाएगा। गिलास में आप पानी डालेंगे तो गिलास क्या हो जाएगा, भर जाएगा। तो reading make a full man, reading इंसान को फुल मैन बनाती है, क्योंकि इंसान नई नई चीजें पढ़ेगा पढ़ेगा तो उसका ज्ञान बढ़ेगा, ज्ञान उसका बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा। इसलिए reading make a full man. तो रीडिंग आपको कैसा मैन बनाती है, फुल मैन बनाती है। Reading make a full man, conference a ready man. और कॉन्फ्रेंस आपको रेडी मैन बनाती है। कॉन्फ्रेंस का मतलब समझिए, कॉन्फ्रेंस का मतलब यह है कि आप किसी से आर्ग्यूमेंट करते हैं, किसी से बातचीत करते हैं, या मंच पे आप जाके डिबेट में, कॉम्पिटिशन में, वाद विवाद में भाग लेते हैं। तो जो व्यक्ति डिबेट में भाग लेता है, वाद विवाद में भाग लेता है, ऐसा व्यक्ति क्या होता है, ऐसा व्यक्ति हाजिर जवाब होता है, तुरंत रिप्लाई उसके सामने आ जाता है। क्यों? क्योंकि वो उसके हैबिट में, हैबिचुअल में है। अगर सपोज करो आप ऐसा व्यक्ति हो जो कभी डिबेट कंपटीशन में, है ना, एक्सटेम्पर वगैरह में कभी भाग नहीं लेता है, अगर ऐसे व्यक्ति को आप कहेंगे तुरंत कोई क्वेश्चन पूछेंगे, कोई चीज का रिप्लाई मांगेंगे, he will not able to reply, वो रिप्लाई नहीं कर पाएगा क्योंकि उसने कभी कॉन्फ्रेंस में भाग लिया ही नहीं। तो जो व्यक्ति कॉन्फ्रेंस करता है, कॉन्फ्रेंस में भाग लेता है, वो व्यक्ति रेडी मैन होता है, वो किसी भी चीज का तुरंत आपको रिप्लाई कर सकता है, जैसे भी हो आपको एक्सप्लेन कर सकता है। तो फ्रांसिस बेकन क्या कह रहा है कि reading makes a full man, conference a ready man. Conference ready man बनाती है।
And if sorry and writing, और राइटिंग जो है आपको क्या बनाएगी, एग्जैक्ट मैन। राइटिंग आपको एग्जैक्ट मैन बनाती है। देखिए राइटिंग स्किल जो है, जब आप कोई चीज को लिखते हैं तो आपको पता है, मुझे पूरा ध्यान रखते हुए लिखना पड़ता है कि क्या छोड़ना है, क्या लिखना है, एग्जैक्ट क्या चीजें लिखनी है। जब भी लिखने की बारी आती है तो हम डर जाते हैं, पता नहीं मैं लिख रहा हूं सही लिख रहा हूं या गलत लिख रहा हूं। तो जब राइटिंग आप करते हैं, ज्यादा लिखते हैं आप, तो ज्यादा लिखने से आप जब भी लिखते रहेंगे लिखते रहेंगे, आप राइटिंग ज्यादा करते हैं, लिखने की प्रैक्टिस आप ज्यादा करते हैं, तो आप एग्जैक्ट मैन बन जाते हैं। आपको पता लग जाता है मुझे क्या लिखना है, क्या छोड़ना है। सपोज करो आपको किसी ने कहा कि आप लेटर लिखो, जो बंदा रोज लेटर की ड्राफ्टिंग करता है, कोई ऑफिस में काम करता है, राइटिंग करता है, उसको पता है फटाफट वो लिख देगा। लेकिन जिसको नहीं पता, जो प्रैक्टिस में नहीं है, वो चीजें सही नहीं लिख सकता, वो चीजें आगे पीछे उल्टी फुल्टी करेगा, वो एग्जैक्ट चीजें नहीं हो सकती। तो राइटिंग आपको कैसा मैन बनाती है, एग्जैक्ट मैन बनाती है। Writing will make you an exact man, ठीक है। तो राइटिंग से आप कैसा बनेंगे, एग्जैक्ट मैन बनेंगे। तो समझ गए आप, तीन चीजें हैं, तीन कंपेयर किया है। फ्रांसिस बेकन is saying कि रीडिंग आपको फुल मैन बनाएगी, कॉन्फ्रेंस आपको रेडी मैन बनाएगी, और राइटिंग आपको एग्जैक्ट मैन बनाएगी। अब आगे क्या कह रहा है देखिए, एंड देयरफॉर, अब इन्हीं चीजों के लिए बता रहा है आगे आपको। एंड देयरफॉर, इसलिए if a man write little, अगर कोई आदमी कम लिखता है, यानी किसी की आदत है कम लिखने की, ये वैसे भी ये ऐसे हमारे लिए, वैसे भी दैनिक जीवन के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। वी कैन लर्न और understand so many things for our daily routine. If a man write little, अगर कोई व्यक्ति कम लिखता है, if write little, he had need have a great memory, तो उसकी मेमोरी बहुत शार्प होनी चाहिए, शार्प मेमोरी का होना चाहिए। समझ गए आप? इसका मतलब if a man write little, अगर आप कहते हैं साहब मैं तो नहीं लिखूंगा, मुझे लिखने की जरूरत नहीं है, भाई आपने मान लो कोई चीज खरीदी, कोई सामान खरीदा, घर में आके लिख दिया ये मैं चीज खरीद लाया हूं, ये खरीद के लाया हूं, ठीक है। तो आपसे कभी भी कोई पूछे, रुको लिखा हुआ है देख के बता देता हूं, देखो मैंने इस दिन ये खरीद के लाया था। अब ये कह रहा है, फ्रांसिस बेकन कह रहा है कि अगर आप इफ यू राइट लिटिल, अगर आप कम लिखते हैं तो फिर भाई आपकी मेमोरी बहुत शार्प होनी चाहिए, आपकी बहुत तेज दिमाग होनी चाहिए कि मुझे लिखने की जरूरत नहीं है, पूछ लो क्या पूछना चाह रहा है, मैं तो सब जानता हूं, सारी चीजें जानता हूं। तो अगर आपके अंदर क्या है, अगर आप लिखते कम हैं, इसका मतलब आपकी मेमोरी कैसी होनी चाहिए, आपकी मेमोरी ग्रेट होनी चाहिए, great memory. If he confer little, अगर कोई आदमी कॉन्फ्रेंस कम करता है, बातचीत कम करता है, वाद विवाद, डिबेट, कॉम्पिटिशन वगैरह इन चीजों में कम भाग लेता है, he had need have a present wit, तो फिर वो व्यक्ति क्या होना चाहिए कि भाई ठीक है मैं तो साहब कॉन्फ्रेंस वगैरह में भाग लेना नहीं चाहता, मैं तो एक्सटेम्पर वगैरह कोई कॉम्पिटिशन वगैरह में भाग नहीं लेता, तो मत ले। तो उसके पास क्या होना चाहिए, तो फिर वो ऐसा व्यक्ति कर सकता है जिसके अंदर प्रेजेंट विट हो। उसने कहा साहब मुझे कोई जरूरत नहीं है, मुझे आप कुछ भी पूछो मैं तुरंत आपको रिप्लाई कर सकता हूं, मेरी विट इतनी तेज है कि मैं हाजिर जवाब हो सकता हूं। तो अगर आप कॉन्फ्रेंस कम करते हैं, इसका मतलब आपके पास प्रेजेंट विट होनी चाहिए। अगर प्रेजेंट विट नहीं है आपके पास तो फिर आपको कॉन्फ्रेंस करना पड़ेगा। अगर आपके पास मेमोरी नहीं है तो फिर आपको लिखना पड़ेगा, ये ध्यान रखना।
And if he read little, और अगर कोई व्यक्ति कम, इफ ही रीड लिटिल, और अगर कोई व्यक्ति कम पढ़ता है, अगर पढ़ता कम है तो मतलब he had need have much cunning, which need have much cunning, तो फिर अपने आप में बहुत ही कनिंग होना चाहिए कि मुझे कुछ चीज पढ़ने की जरूरत। देखिए पढ़ने से हमें क्या आता है, पढ़ने से हमारी दैनिक जीवन में लाइफ में निखार आता है, हम नई नई चीजें सीखते हैं, हमें पता लगता है। हम हिस्ट्री पढ़ते हैं तो हिस्ट्री से बहुत कुछ सीखते हैं, हम साइंस की कोई बुक पढ़ते हैं हम साइंस से बहुत कुछ सीखते हैं, ठीक है, यानी हम पॉलिटिकल पढ़ते हैं तो पॉलिटिकल से बहुत कुछ सीखते हैं। इसका मतलब इन सब चीजों को पढ़ने के बाद हमारी बुद्धि जो है शार्प होती है, हमारा माइंड शार्प होता है। तो ये क्या कह रहा है, इफ ही रीड लिटिल, अगर हम पढ़ते कम हैं तो फिर ये होना चाहिए कि पहले हम इतने कनिंग हैं कि हम सारे हमारे कामों को आराम आसानी से जानते हैं, सब कामों को पूरा कर सकते हैं, मेरे अंदर इतनी कनिंगनेस पहले से ही है कि मुझे पढ़ने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। लेकिन चार्ल्स नेम क्या कह रहा है, to seem to know that he had doth not, लेकिन ऐसा सिर्फ इंसान को लगता ही है कि मैं बहुत होशियार हूं, हर इंसान को लगता है मैं बहुत होशियार हूं, मुझे जरूरत ही नहीं साहब पढ़ने की। वास्तव में ऐसा नहीं है, पढ़ने से ही आदमी को अक्ल आती है, पढ़ने से ही आदमी चीजें सीखता है। तो अगर पढ़ोगे आप तो आपके पास नॉलेज बढ़ेगा, आपका ज्ञान बढ़ेगा, लोगों के सामने आपका ज्ञान किससे आता है, पढ़ने से ही आता है। तो यहां चार्ल्स फ्रांसिस बेकन ने दोनों चीजें बता दी। फ्रांसिस बेकन ने क्या क्या बताया, देखो कि भाई अगर आप रीड, देखिए क्या करा है यहाँ पे, अगर आप रीडिंग करेंगे तो आप फुल मैन बनेंगे, कॉन्फ्रेंस करेंगे तो रेडी मैन बनेंगे, और अगर राइटिंग करेंगे तो एग्जैक्ट मैन बनेंगे, ठीक है। और अगर आप, अगर आप पढ़ते कम हैं, इसका मतलब इफ सॉरी अगर आप लिखते कम है, इफ यू राइट लिटिल, तो फिर आपके पास मेमोरी होनी चाहिए, और अगर कॉन्फ्रेंस कम करते हैं तो आपके पास प्रेजेंट विट होनी चाहिए, और अगर आप पढ़ते कम हैं तो फिर आप कनिंगनेस होनी चाहिए। लेकिन ये सब चीजें आपको केवल और जो आपकी कनिंगनेस है वो आपको कहां से आती है, पढ़ने से आएगी, ऐसे नहीं आती है। अब आगे देखिए, आगे कंपेयर किया इन्होंने, कंपेयर क्या किया है, history makes man wise, history इंसान को वाइज बनाती है, हिस्ट्री इंसान को वाइज बनाती है। हिस्ट्री इंसान को वाइज कैसे बनाती है साहब? हिस्ट्री इंसान को वाइज ऐसे बनाती है, सपोज करो आपने से पिछली बार किसी ने फ़र्स्ट ग्रेड का एग्जाम दिया हो या कोई दूसरा एग्जाम दिया हो, आप एग्जाम में बाई चांस फेल हो गए हो, आपको पता हो गया होगा कि मैंने फर्स्ट पेपर नहीं पढ़ा सर, मैंने ये वाला पार्ट नहीं पढ़ा, मेरी यहाँ गलती हुई, अब मेरे पिछले इतिहास की गलती है, अब मैं सीखूंगा, दोबारा एग्जाम में गलती नहीं करूंगा, तो आप अपने आप में क्या हो गए, वाइज बन गए। तो हिस्ट्री मेक्स मैन वाइज, इतिहास आपको बुद्धिमान बनाता है। इसका मतलब अगर आप हिस्ट्री पढ़ते हैं तो आप ये सीखते हैं कि जो गलतियां हो चुकी हैं पीछे वो गलतियां मैं नहीं करूंगा। तो history makes man wise, history इंसान को, history make man wise, history इंसान को क्या बनाती है, वाइज बनाती है। पोइट्स, अगर आप पोइट्स का मतलब पोइट्री पढ़ते हैं तो आप विटी बन जाते हैं। आपको पता है पोइट्स को पढ़ के आप बहुत सारे स्टेटमेंट, सेंटेंस आपके सामने आ जाते हैं। भले आप हिंदी के पोइट पढ़ें या इंग्लिश के पोइट पढ़ें, आपके पास कुछ क्योट्स आ जाते हैं, आप उनसे छोटी-छोटी चीजों में, sweet are the uses of adversity, देखो सिंपल सा क्योट है। पोइट्स, तो पोइट्स की चीजें आपको क्या बनाती हैं, विटी बनाती हैं। पोइट से आप विटी बन जाते हैं। अगर आप पोइट्री पढ़ते हैं तो आप विटी बनते हैं। आप बहुत सारी कुछ लाइनें ऐसी हैं उनमें सीख जाते हैं, आपके अंदर विटीनेस आ जाती है। Poet makes you witty.
मैथमेटिक्स सटल, मैथमेटिक्स जो है वो आपको सटल बनाता है, ठीक है। मैथमेटिक्स आपको क्या बताता है? सटल बनाता है। सटल का मतलब आपको चतुर बनाता है, कनिंग बनाता है, शार्प माइंड बनाता है। आप बिल्कुल किसी भी चीज को तुरंत सोल्व कर सकते हैं। देखो मैथ के क्वेश्चन में क्या करते हैं आप, मैं मैथ आप क्वेश्चन हल करेंगे, क्वेश्चन हल करेंगे, आपकी कैलकुलेशन सब चीजें फास्ट हो जाती हैं। तो मैथमेटिक्स आपको सटल बनाता है, यानी आपको चतुर बना देता है, ठीक है। नेचुरल फिलोसफी डीप, और अगर फिलोसफी पढ़ेंगे आप, फिलोसफी पढ़ेंगे, दर्शन शास्त्र पढ़ेंगे आप, तो फिलोसफी आपको क्या बनाती है? डीप बनाती है। क्यों? क्योंकि फिलोसफी में क्या पढ़ते हैं? ये आत्मा, ये परमात्मा, आत्मा का परमात्मा से मिलन हुआ, फिर आत्मा भी परमात्मा, फिर परमात्मा में भी ये उसका अणु, ये उसका फिर परमाणु, वहां से वहां तक, वहां तक पहुंचते पहुंचते इतने घुस जाते हैं कि पता ही नहीं लगता आप कहाँ पहुंच जाते हैं। इसका मतलब एक एक चीज को इनको आगे आएगा, सिमनी सेक्टर, बाल की खाल निकालने वाले होते हैं फिलोसफर्स। तो फिलोसफी आपको क्या बनाती है? डीपली ले जाती है, अंदर तक पहुंच जाती है ना। आप बुद्धिज्म पढ़ रहे हैं फिलोसफी में, दुख है, दुख का कारण है, दुख का निवारण है, दुख निवारण के मार्ग हैं। जैन पढ़ेंगे आप, चारवाक पढ़ेंगे आप, तो फिलोसफी जो है आपको क्या बनाती है? फिलोसफी आपको डीप बनाएगी, डीप। फिलोसफी पढ़ पढ़ के आप डीप होते चले जाते हैं। मॉरल ग्रेव, मॉरल का मतलब मॉरलिटी से, ऐसे प्ले जो मॉरल प्ले हैं, ऐसी कोई ऐसी कहानियां जो मॉरल रखती हैं, उस कहानियों को बनाएंगे पढ़ेंगे आप तो आपको गंभीर बनाती है, सीरियस बनाती है। क्योंकि मॉरलिटी क्या सिखाती है? हमें ये करना चाहिए, हमें ये नहीं करना चाहिए, हमें जो नैतिक शिक्षा पढ़ते हैं हम, हम उसे क्या बनाती है? मॉरलिटी हमें ग्रेव बनाती है। तो morality will make us grave. Morality हमें क्या बनाएगी? ग्रेव बनाएगी। Logic and rhetoric able to contend. Logic और रिटोरिक, अगर हम लॉजिक पढ़ते हैं, रिटोरिक पढ़ते हैं, तो हम लॉजिक अगर सीख जाएंगे तो हम कभी किसी समस्या में अटकेंगे नहीं, हम हर समस्या का सॉल्यूशन आराम से कर लेंगे। हमें फटाफट फटाफट हर चीज को सॉल्यूशन सोल्व करने के अंदर हम हर चीज को आसानी से, अ, सिंप्लीफाई कर सकते हैं। लॉजिक और रिटोरिक हमें क्या बनाते हैं? कंटेंट बनाते हैं, ठीक है। तो लॉजिक और रिटोरिक हमें क्या बनाया? कंटेंट बनाया, ठीक है भाई, क्लियर हो गया यहां तक। तो अलग-अलग सब्जेक्ट हमें बताए गए हैं यहाँ पे। क्या बताया है कि साहब आप हिस्ट्री पढ़ेंगे, history make man wise, history इंसान को वाइज बनाती है। कैसे? इंसान पुरानी गलतियों से सीखता है। पोइट्स हमें क्या बनाते हैं? पोइट्स हमें विटी बनाते हैं, ठीक है। पोइट्स से हम क्या बनते हैं? विटी बनते हैं। मैथमेटिक्स हमें सहज बनाता है, है ना, चतुराई से हम कोई भी काम कर सकते हैं। नेचुरल फिलोसफी हमें डीप बनाती है, क्या बनाती है? डीप। और मॉरल हमें क्या बनाएगा? गंभीर, ग्रेव बनाता है। Logic and rhetoric able to content, हम चीजों को क्या कर सकते हैं? आसानी से सोल्व कर पाएंगे, यानी लॉजिकली हम चीजों को सोचने की तर्क शक्ति हमारी बढ़ जाती है, कंटेंट बनाती है। क्लियर हो गया? हमें क्या बनाती है? उससे हमें कंटेंट, कंटेंट करती है। अब देखिए क्या लिखा है, एक वर्ड लिखा है, अब लिखा है एबंट स्टीडिया इन मोर्स, एबंट स्टीडिया इन मोर्स, एबंट स्टीडिया इन मोर्स को समझो क्या मतलब है इसका। एबंट स्टीडिया इन मोर्स, ये एक अलग वर्ड दिख रहा है, इसका मीनिंग कुछ और है। एबंट स्टीडिया इन मोर्स, No, there is no stond or impediment in the wit. Avaunt studia in mores. कहते हैं जो हम स्टडी करते हैं, हम जो स्टडी करते हैं, देखिए ध्यान से समझना इसको, एवंट स्टूडिया इन मोर्स, इस एवंट स्टूडिया इन मोर्स का मतलब हुआ कि हम जो स्टडी करते हैं, जो भी पढ़ते हैं, मान लो आपने हिस्ट्री पढ़ा, आपने पोइट्स पढ़ा, आपने मैथमेटिक्स पढ़ा, आपने फिलोसफी पढ़ा, आपने मॉरल पढ़ा, आपने लॉजिक पढ़ा, आपने रिटोरिक पढ़ा, इन सब चीजों को आपने पढ़ा, धीरे धीरे जो स्टडी आप ये करते हैं, धीरे धीरे जो आप पढ़ते हैं, वो स्टडी आपकी क्या करती है, study pass into character. Study जो है धीरे धीरे आपके करेक्टर में घुस जाती है। हिस्ट्री पढ़ते पढ़ते हिस्ट्री वाला करेक्टर आपके सामने आ जाता है कि हमें गलतियों से सीख लेंगे। पोइट्स पढ़ते पढ़ते पोइट वाली चीजें आपके सामने आने लग जाती हैं। यानी जो सारी चीजें पढ़ेंगी ये धीरे धीरे आपके करेक्टर बन जाती हैं, आपकी हैबिट बन जाती हैं और धीरे धीरे आप चीजों को आसानी से समझने लग जाते हैं। तो study avaunt study and mores का मतलब study pass into character, study हमारे करेक्टर में पास ऑन हो जाती है, चली जाती है। नो, नहीं, there is no stond or impediment in the wit. ऐसा नहीं है कि साहब मैं तो हिस्ट्री पढ़ूँगा या मैंने मैथमेटिक्स पढ़ लिया या मैंने लॉजिक पढ़ लिया या मैंने फिलोसफी पढ़ लिया तो मेरे लिए कोई स्टॉन्ड बन जाए। स्टॉन्ड का मतलब है कोई हिंड्रेंस, रुकावट। स्टॉन्ड का मतलब रुकावट, इंपेडिमेंट का मतलब भी रुकावट। यानी अगर आप कोई नई चीजें पढ़ते हैं, नई किताब पढ़ते हैं, तो नई किताब, नई बुक कभी भी आपके लिए कोई रुकावट का काम नहीं करती है। वो कुछ ना कुछ आपके नॉलेज को बढ़ाएगी, कुछ ना कुछ आपके लिए नया इनहांस करेगी आपके लिए। It will never work like a like an impediment. वो कभी आपके लिए इंपेडिमेंट का काम नहीं करेगी, कभी आपके लिए रुकावट का काम नहीं करेगी। But may be wrought out by fit studies, लेकिन इसको आपको रोट आउट करना है। कैसे? इसको आपको दुरुस्त करना है, फिट करना है। कैसे? बाय फिट स्टडीज के। ठीक है, ये ध्यान रखना पड़ेगा कि भाई आपको कौन सी चीज में प्रॉब्लम है। सपोज करो कि आप क्या करते हैं, आप मान लो आपका कंसंट्रेशन ठीक नहीं है, आपका कंसंट्रेशन बार बार भंग होता है, तो आप, आप समझिए, यूँ समझिए, अगर आपको बुखार हुआ है तो जुकाम की गोली थोड़ी लेंगे, बुखार के लिए बुखार की गोली तो लेंगे भाई, फीवर के लिए फीवर की टैबलेट ही लेंगे। अगर आपके दर्द हो रहा है मान लो पैर में, आप ऑइंटमेंट लगा रहे हैं गाल पे, तो कैसे ट्रीटमेंट होगा? ठीक नहीं होगा ना। भाई पैर में दर्द है तो पैर में लगाओ, और गाल पे लगाओगे तो कैसे काम चलेगा? समझ आ रही बात? तो जहाँ पेन है ठीक उसी तो करोगे। तो ये क्या कर रहा है, but may be wrought out by fit studies, कि आपको क्या कौन सी खुराक चाहिए वो किताब पढ़ो ना, आपको जो खुराक चाहिए वो पढ़ लो, तब आपके लिए कभी भी स्टडी इंपेडिमेंट का काम नहीं करेगी, रुकावट का काम नहीं करेगी, आपके लिए पॉजिटिव काम करेगी, आपके लिए अच्छा काम करेगी। Like as disease of the body, जिस प्रकार से शरीर में बीमारियाँ होती हैं, may be May have appropriate exercises, उन बीमारियों को हम अलग-अलग एक्सरसाइज से ठीक कर सकते हैं। अब हर बीमारी के लिए अलग-अलग एक्सरसाइज होती है, जैसी बीमारी वैसी एक्सरसाइज, जैसी बीमारी वैसी दवाई। तो जैसा आपके दिमाग में जो ब्रेन में आपके गड़बड़ है वैसी पढ़ाई, वैसे के वैसे तो करोगे, जैसी बीमारी वैसी दवाई, जैसी प्रॉब्लम वैसी पढ़ाई, वैसी पढ़ाई आप कर लेना। इसका मतलब क्या है, मे हैव अप्रोप्रिएट एक्सरसाइज। देखो आगे, bowling is good for the stone. अगर किसी को, अगर किसी को पथरी की प्रॉब्लम है, स्टोन की प्रॉब्लम है, ठीक है, bowling is good for stone, तो क्या करना है भाई, किसी को स्टोन की प्रॉब्लम है या मान लो रेंस किडनी की प्रॉब्लम है, तो ऐसे व्यक्ति को क्या करना है, ऐसे व्यक्ति को कौन सी एक्सरसाइज करनी है, ऐसे व्यक्ति को बॉलिंग वाली एक्सरसाइज करनी है। समझ गए, क्लियर है। Shooting for the lungs and breast, अगर किसी के लंग्स में प्रॉब्लम है, अगर किसी के लंग्स में प्रॉब्लम है, किसी के ब्रेस्ट में प्रॉब्लम है, तो ऐसे व्यक्ति को क्या करना है साहब, ऐसे व्यक्ति को शूटिंग में जाना चाहिए। शूटिंग उसके लिए बड़ी एक्सरसाइज होती है। और अगर gentle walking for the stomach, और मान लो किसी का पेट गड़बड़ है, किसी का पेट में ही खराबी है, तो फिर क्या करें आप साहब, वो जेंटल वॉकिंग, वो जेंटल वॉकिंग कर सकता है। तो पेट गड़बड़ है, गैस बन रही है, डकारें आ रही है, घूम ले सुबह सुबह मॉर्निंग में, ठीक हो जाएगा। तो सबके लिए क्या है, अलग अलग एक्सरसाइज है। अब आप सुनो, अब आप सुनो, अब आपके लिए क्या करा, gentle walking for the stomach, कि पेट में दर्द है, गैस्ट्रिक हो रही है, कुछ मतलब अच्छा नहीं लग रहा है, घूम ले भाई। लेकिन दर्द हो रहा है पैर में और कहे कि सर मैं तो घूमने जा रहा हूं, अरे पैर में प्रॉब्लम है, पहले चोट लगी उसको ठीक कर ले, उल्टा नहीं करना है, जो जिसके लिए बनी है वही उसका इस्तेमाल करना है। Riding for the head, riding, horse riding, riding कर सकते हैं हेड में, अगर हेड में प्रॉब्लम है, सर में प्रॉब्लम है, राइडिंग करो, वो ठीक हो जाएगी। एंड द लाइक, ये तो कुछ उदाहरण हैं। फ्रांसिस बेकन इज सेइंग कि हर डिजीज के लिए अलग-अलग एक्सरसाइज बनी हुई है। ठीक उसी प्रकार से आपके ब्रेन के लिए भी, आपके दिमाग के लिए भी जैसी स्टडी आपको चाहिए वैसी किताबें बनी हुई हैं, आपको वैसी किताबों को पढ़ना है, वैसी किताबों को आपको स्टडी करना है। देखिए क्या है, सो इफ अ मैन, अब ध्यान से सुनना, it's very important here now. So if a man's wit be wandering, अगर किसी आदमी की विट वॉन्डर करती है, अगर किसी व्यक्ति की विट वॉन्डर करती है, ये वैसे भी आपके लिए बहुत कामयाब चीज है, आप अपने दैनिक लाइफ में भी पढ़ने में भी उतारना इसको बहुत काम आएगी। If a man's wit be wandering, कोई कहता है साहब मेरे तो मन ही कौन लागे पढ़वा, दिमाग ही कौन चाल है, हैं? मैं तो जब भी पढ़वा बैठूं गुरुजी मेरे तो दिक्कत हो जाए इसे कि किताब लेके बैठे हूं और दिमाग कते और ही चले जाए, तो फिर क्या करना। If man's wit be wandering, अगर कोई आदमी की विट वॉन्डर करती है, किताब हाथ में है, किताब हाथ में है और मुंगेरी लाल के हसीन सपने देख रहे हैं आप, मुंगेरी लाल के हसीन सपने देख रहे हैं कि वाह ये देखो फ़र्स्ट ग्रेड की किताब पढ़ रहा हूं और बंदा पहुंच गया ऑलरेडी स्कूल में, लेक्चरर लग भी गया और पहले महीने की तनख्वाह भी ले ली और घर भी बना लिया। अब वहां सोचने लग रहे हो आप, अगर आपकी विट वॉन्डर कर रही है तो फिर क्या होगा बताओ। हो सकता है बैठे बैठे आपको लटके भी आए, झटके भी आए और लगता है कि आपका जीवन वहीं पूरा हो गया। तो अगर आपकी विट वॉन्डर करती है, if a man's be wit wandering, तो कहते हैं भाई ऐसे व्यक्ति को क्या पढ़ाओ आप, मैथमेटिक्स पढ़ाओ।
ऐसे व्यक्ति को मैथमेटिक्स तो मतलब आपके सिलेबस में मैथ है भी ग्रेड फर्स्ट में, आप इसको आजमा के देख लेना कि जब अगर आप मान लो जब भी आपको लग रहा है मेरी विट वॉन्डर कर रही है, तो फिर रीजनिंग वाले क्वेश्चन हल करना, मैथ वाले क्वेश्चन हल करना, क्या होगा? अगर सपोज करो मैं आपको कहूं कि 430 को 415 से गुणा करो, आप गुणा करने लग गए, आपने वो जोड़ने लग रहे हो उसको, और मैंने बीच में कहा और सुना तेरे क्या हालचाल, फिर जो आप गणना कर रहे हैं वो सारी भूल जाओगे, फिर वापस से स्टार्ट करोगे। इसका मतलब मैथ को जब भी पढ़ते पढ़ते सावधानी हटी, दुर्घटना घटी, वो तुरंत चक्कर पड़ जाएगा। तो किसी की विट वॉन्डर करती है, ऐसे व्यक्ति को क्या पढ़ना चाहिए साहब? ऐसे व्यक्ति को मैथमेटिक्स पढ़ना चाहिए, इस ऐसे व्यक्ति को मैथमेटिक्स की स्टडी करनी चाहिए, उसको बेनिफिट मिलेगा। For in the demonstration, Francis Bacon कह रहा है उस डेमोन्स्ट्रेशन में यानी मैथ के क्वेश्चन हल करते समय, if his wit be called away never so little, थोड़ा भी इधर उधर हुआ, दिमाग मैथ को पढ़ते समय माइंड अगर फोकस थोड़ा भी चेंज हुआ, he must be begin again, तो दोबारा से क्वेश्चन हल करना पड़ेगा स्टार्ट से ही। समझ गए आप? इसका मतलब ऐसा मैथ में आप नहीं कर सकते कि आपकी विट वॉन्डर कर गई, आप इधर उधर दिमाग नहीं लगा सकते, अपने माइंड को कंसंट्रेट करना है, नहीं तो फिर चक्कर पड़ जाएगा, फिर सपने देखते रहना, पता ही नहीं क्या हुआ क्या नहीं हुआ। तो अगर आपके सपने ज्यादा आते हैं, आपको लगता है कि मैं कंसंट्रेट नहीं कर पाता हूं, तो प्यारे विद्यार्थियों फ्रांसिस बेकन ने आपके लिए दवाई बता दी। ऐसे समय में आपको क्या पढ़ना है, ऐसे समय में आपको मैथमेटिक्स की स्टडी करनी है। Mathematics will help you a lot if your wit is wandering, ठीक है। If you are not able to concentrate then you should choose subject that is known as mathematics. उस समय आपको मैथमेटिक्स पढ़ना है। आइए, if his wit be not apt to distinguish और फाइंड डिफरेंसेस, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो चीजों में डिस्टिंग्विश नहीं करना चाहते, भेद नहीं कर पाते हैं, अंतर नहीं कर पाते हैं। कहते हैं दूसरे लोग, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो चीजों में अंतर नहीं कर पाते। सर मुझे तो समझ में नहीं आता, मेरे को तो सारी चीजें सेम से भी लगती हैं, मुझे पता ही नहीं होता सर कब मेटोनिमी हो जाता है, कब सिनेकडोकी हो जाता है, सर मुझे पता ही नहीं कब मेटाफर होता है, कब पर्सोनिफिकेशन होता है, मैं तो समझ ही नहीं पाता हूं सर, चक्कर पड़ जाता है, कंफ्यूज हो जाता हूं। तो कहते हैं अगर आप चीजों में अंतर नहीं कर पाते हैं, अगर आप डिस्टिंग्विश नहीं कर पाते हैं, तो आपको क्या करना है, तो आपको स्कूल मैन को पढ़ना है। किसको पढ़ना है? स्कूल मैन को पढ़ना है। For they are simony sectors. School का मैन का मतलब फिलोसफर से है। आपको किसको पढ़ना है? फिलोसफर्स को पढ़ना है, विद्वानों को पढ़ना है, दर्शन शास्त्री जो लोग हैं उनको पढ़ना है। क्यों? They are simony sector. Simony sector का मतलब है कि वो जड़ में जाने वाले हैं, बाल की खाल निकालने वाले हैं, वो सिमनी सेक्टर्स होते हैं। और जो सोचो, जो लोग बाल की खाल निकालते हैं वो तो अंतर कर ही लेंगे ना। तो अगर आपको लगता है कि आपके जीवन में कठिनाई ये है, आपको जीवन में मुक्ति इस बात से नहीं मिली हुई है कि आप क्या कर पा रहे हैं, आप चीजों में अंतर नहीं कर पा रहे हैं, तो फिर आपको किसको पढ़ना है? स्कूल मैन को पढ़ना है, फिलोसफर्स को पढ़ना है, क्योंकि अपने आप में वो क्या होते हैं, वो सिमनी सेक्टर्स होते हैं, वो बाल की खाल निकालने वाले होते हैं। ठीक है, क्लियर हो गया। दूसरा बता दिया इसने, तीसरा, if he be not apt to beat our matters, beat our matters and to call up one thing to prove and illustrate another. फिर क्या कहते हैं, अगर आप किसी मामले को सॉर्ट आउट नहीं कर पाते हैं, मतलब एक चीज को दूसरी जगह अप्लाई नहीं कर पाते हैं, एक बात को दूसरी बात के साथ जोड़ के एक्सप्लेन नहीं कर पाते हैं, समझा नहीं पाते हैं, if you are not able to beat our matters and to and to call up one thing to prove और इलस्ट्रेट अनदर, एक बात को अगर आप नहीं समझा पाते हैं दूसरी बात के साथ से, तो प्यारे विद्यार्थियों, फ्रांसिस बेकन कह रहा है ऐसे व्यक्ति को लॉयर्स के केसेस पढ़ना चाहते हैं। लॉयर्स इतने खतरनाक लोग होते हैं, लॉयर इतने खतरनाक लोग होते हैं कि अगर उन, उनको कोई बात को प्रूव करनी हो, कोई बात को उनको साबित करनी हो, तो कहीं का एग्जाम्पल लाएंगे और कहीं उठा के टिका देंगे और बिल्कुल जज के सामने पेश भी कर देंगे, जज साहब, जज साहब मान भी जाएंगे और केस भी जीत जाएंगे। इसका मतलब लॉयर्स किसी भी बात को उठा के किसी भी दूसरी जगह इंप्लीमेंट कर सकते हैं, किसी भी जगह उसको प्रूव कर सकते हैं, किसी जगह उसको सेट कर सकते हैं। तो अगर, अगर क्या होता है, आप एक चीज को दूसरी चीज के साथ प्रूव नहीं कर पाते हैं, इलस्ट्रेट नहीं कर पाते हैं, तो फिर आपको किसको पढ़ना है, आपको लॉयर्स के केसेस को पढ़ना है। ठीक है, क्लियर हो गया। So every defect of the mind, इसलिए फ्रांसिस बेकन कह रहा है कि आपके दिमाग का जो हर डिफेक्ट है, आपके दिमाग की जो बीमारी है, आपके दिमाग की बीमारी है कि आपका दिमाग इधर उधर ज्यादा भटकता है, आपके दिमाग की बीमारी है कि आप एक चीज में और दूसरी चीज में अंतर नहीं कर पाते हैं, आपका दिमाग यह है कि आप एक बात के एग्जाम्पल को दूसरी जगह अप्लाई नहीं कर पाते हैं, आपके पास कैसी भी बीमारी है दिमाग की, आपकी कैसी भी प्रॉब्लम है, माइंड को कैसे भी मतलब प्रॉब्लम है, आपके लिए हर किताब, हर अलग प्रकार के जो सब्जेक्ट हैं उनमें अलग-अलग आपके लिए रेमेडी है, स्टडी है, मटेरियल तैयार है। मे हैव स्पेशल रिसिप्ट, यानी हर चीज के लिए स्पेशल बुक बनी हुई है। बताया था उसने स्पेशल कैसे बनी हुई है कि अगर दिमाग वॉन्डर करता है तो मैथ पढ़ लो, अगर आप अंतर नहीं कर पाते तो फिलोसफी पढ़ लो, स्कूलमैन को पढ़ लो। अगर आप एक मामले को दूसरे मामले से प्रूव नहीं कर पाते हैं, इसका मतलब आपको क्या करना है, लॉयर केसेस को पढ़ लो। तो इस प्रकार से फ्रांसिस बेकन ने कहा कि जैसे शरीर के लिए हमारा जो शरीर है उसकी जो बीमारियां हैं उसके लिए अलग-अलग एक्सरसाइज बनी हुई हैं, ठीक उसी प्रकार से अगर हमारे माइंड का कोई डिफेक्ट है, हम हमारी चीजें माइंड को ठीक से प्रूव नहीं कर पा रहे हैं, तो उसमें अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है तो उसको ठीक करने के लिए हमारे पास अलग-अलग सब्जेक्ट बने हुए हैं। जैसी प्रॉब्लम है वैसी किताब पढ़ सकते हैं, जैसी बीमारी है वैसी दवाई ले सकते हैं, जैसी बीमारी है वैसी एक्सरसाइज कर सकते हैं। तो जैसी पढ़ने में दिमाग में प्रॉब्लम है वैसी चीज का इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, तो मैंने ये आपको ऐसे को पूरा समझाने की कोशिश करी है। आप इसको दोनों वीडियोस को, अगर किसी ने दोनों वीडियो देखे तो दोनों देख लिए होंगे, किसी ने नहीं देखा है दूसरा पहला पार्ट तो पहले पहले पार्ट को देखना और फिर दूसरे पार्ट को देखना। अगर आप इन दोनों पार्ट को देख लेंगे तो मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूं that you will solve each and every question related to of studies. आप Of Studies के सारे क्वेश्चंस को हल कर देंगे, आपको इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। एक बार इसको आराम से पढ़ना, फिर भी अगर आपको इसमें कहीं कोई डाउट है, कोई प्रॉब्लम है, तो आप मुझसे पूछ लेना, आपको वापस कमेंट बॉक्स में डालना। I will reply to your queries, but I think that I have explained everything in this essay. मैंने आपको सब कुछ एक्सप्लेन किया है, ठीक है। मुझे उम्मीद है, आई होप दैट कि मुझे उम्मीद है कि आप इस चीज को आसानी से समझ पाएंगे और ये आपके लिए काफी हेल्पफुल होगा। आगे इसी प्रकार और भी जो आपके टॉपिक्स हैं सब्जेक्ट में, जितने भी ग्रेड फर्स्ट में, उनके लिए मैं वीडियोस ले लेके आऊंगा। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक्स अ लॉट।